jssc cgl से जुड़ा ताजा अपडेट यह सामने निकल करके आ रहा है कि सीजीएल परीक्षा में नेटबंदी यानी जो इंटरनेट बंद किया गया था पूरे राज्य में, है ना, का केस जो है कोर्ट से निष्पादित कर दिया गया है। जी हां, देखिए पूरा मामला क्या है। सीजीएल परीक्षा के दौरान पूरे राज्य में इंटरनेट सेवा बंद किए जाने का मामला मंगलवार को हाईकोर्ट ने निष्पादित कर दिया। Chief justice M S Ramchandra Rao और जस्टिस दीपक रोशन की अदालत ने प्रार्थी को छूट दी कि ऐसा मामला फिर होता है तो वह दोबारा अदालत आ सकते हैं। अदालत ने कहा कि दायर याचिका पर अब सुनवाई का कोई औचित्य नहीं रह गया है, इस कारण इसे निष्पादित किया जाता है। यानी यह मामला जो है कोर्ट से निष्पादित कर दिया गया है। jharkhand राज्य कर्मचारी चयन आयोग ने 21 और 22 सितंबर को राज्य के 823 केंद्रों पर है ना, परीक्षा आयोजित की थी। परीक्षा के दौरान राज्य सरकार ने सभी तरह की इंटरनेट सेवा बंद कर दी थी, जिससे पूरे राज्य में कामकाज प्रभावित हो गया था। इसके बाद बार काउंसिल के अध्यक्ष राजेंद्र कृष्ण ने याचिका दायर कर सरकार के इस आदेश को रद्द करने का आग्रह किया था। हाईकोर्ट के हस्तक्षेप के बाद सरकार ने व्हाट्सएप इंटरनेट को छोड़कर, है ना, छोड़ सभी इंटरनेट सेवा बहाल कर दी थी। जी हाँ, तो यह था मामला आज का jssc cgl से जो अपडेट आया हमने आपको बता दिया। आगे जैसा भी अपडेट आएगा jssc को लेकर के हम आपको प्रोवाइड करेंगे।